हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को। दोस्तों आज हम Diana Skyhawk point one seven seven calibre air rifle का एक्यूरेसी टेस्ट करके देखेंगे 50 मीटर्स पे। और मैं एक्यूरेसी टेस्ट के लिए यूज़ करूँगा pellets J S B exact ten point three four grains और Q I S nine point five six grains, ये दोनों पैलेट्स यूज़ करेंगे। और मैगजीन यूज़ नहीं करूँगा, मैगजीन भी है लेकिन मैगजीन यूज़ नहीं करूँगा, सिंगल शॉट करूँगा। तो चलिए दोस्तों शूटिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो राइट साइड वाला टारगेट है ना, आई I mean mean, जो मैंने मार्क किया है रेड इंक से, उस, उस पर मैं J S B exact ten point three four grains चलाऊंगा। फिर लेफ्ट साइड वाला में मैं चलाऊंगा Q I S nine point five six grains. हम ज़्यादा शॉट्स नहीं करेंगे, फाइव शॉट्स ग्रुपिंग, ग्रुपिंग बनाऊंगा दोनों पैलेट से। एक फ्लायर मैंने देखा नहीं, शायद पैलेट स्कर्ट डैमेज वाला था होगा। ऑसम। चलिए क्यू आई एस शॉट करेंगे। क्यू वाई एस एक बढ़िया चाइनीज मैट पैलेट्स है। सुना है ये सेवन टाइम गोल्ड मेडलिस्ट है, बहुत ही बढ़िया एक पैलेट्स। चलिए ओहो हो हो हो, बिल्कुल बाहर शॉट हो रहा है दोस्तों। इसका मतलब है कि इसका बैरल है ना, ये Qys को फेवर नहीं करता। ग्रुप फैला हुआ है Qys का। चलिए दोस्तों, मैं अपना टारगेट आप सभी को दिखाऊंगा किस तरह का ग्रुपिंग बना है, हम नज़दीक जाके देखेंगे। सो, दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा रिजल्ट। इस पर मैंने चलाया JSB Exact 10.34 grains और एक फ्लायर निकला यहाँ पे, और इसमें Qys चलाया। ग्रुपिंग आप देख सकते हैं थोड़ा फैला हुआ है, हम मेजर करके देखेंगे वो भी। देखिए ये स्केल आप देख सकते हैं, सेटिंग इंच में है, I N यहाँ पे आप दिख रहे हैं इंच में। तो सेंटर टू सेंटर इसका जो वो है ग्रुपिंग है, ये देखिए ये हाफ इंच से कम 0.45 आप देख सकते हैं 0.45 इंचेस है इसका ग्रुपिंग। ये फ्लायर हम काउंट नहीं करेंगे। और ये है Qys का, Qys का कितना आया देखते हैं, सेंटर टू सेंटर ये आप देख सकते हैं, ये करीब 1.77 डेढ़ इंच से ज़्यादा ग्रुपिंग आया है। अगर इसे हम काउंट ना करो, ये जो राइट साइड पे शॉर्ट हुआ इसे काउंट ना करो, इसे फ्लायर मानो, तो इसमें कितना आया है, इसमें आया है 0.92 इंचेस, यानी कि एक इंच से कम ग्रुपिंग आया है। अच्छा रिजल्ट है दोस्तों, लेकिन इसका बैरल है ना, ये Qys favour नहीं करता। JSB 10.34 बहुत अच्छी तरह चलता है। एक फ्लायर आया, शायद स्कर्ट डैमेज होने के कारण या मेरा हिलने के कारण भी हो सकता है, लेकिन मैं हिला नहीं था, तो मोस्ट प्रोबेबली स्कर्ट ही डैमेज था इस पैलेट्स का। सो, दोस्तों आप सभी ने रिजल्ट देख लिया, बहुत अच्छा रिजल्ट है, एक्सीलेंट रिजल्ट है with JSB Exact 10.34 grains. Qys थोड़ा फैला हुआ है, लेकिन एक इंच का अंदर में है, एक फ्लायर है उसमें भी, अगर हम फ्लायर काउंट ना करूँ तो फ्लायर होता है दोस्तों।
पैलेट डैमेज होने का कारण या विंड वेलोसिटी या फिर मेरा हिलने का कारण उससे भी हो सकता है, लेकिन शूटिंग के दौरान मैं बिल्कुल हिला नहीं हुआ था। तो मोस्ट प्रोबेबली पैलेट डैमेज था, उसमें स्केट पैलेट्स के स्केट डैमेज था, उसके कारण फ्लायर आया। दोस्तों ये एक रेगुलेटेड एयर राइफल है डायना डायना कंपनी का, बहुत अच्छा एयर राइफल है। अंडर वन लाख ये भी one of the better choice होगा आप सभी के लिए। लेकिन मैं जानता हूँ आप सब पूछेंगे ये बेटर है ना आउटलॉ बेटर है अंडर वन लाख, तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप आउटलॉ पे जाइए, इस पर मत जाइए। आउटलॉ का बैरल एक ही कंपनी है, बैरल लाइन भी एक ही है, लेकिन आउटलॉ में अच्छा क्वालिटी, इससे बेटर क्वालिटी बैरल दिया हुआ है। आउटलॉ का बैरल में ना ज़्यादातर फैलेट्स फेवर होता है, स्लाग शॉट कर पाता है, लेकिन इसमें आप स्लाग शॉट नहीं कर पाएगा, ये स्लाग फेवर नहीं करता और ज़्यादातर फैलेट्स ये फेवर नहीं करता, कुछ गिना चुना फैलेट्स ही फेवर करता है। सो, दोस्तों बस उतना ही आज के लिए, हम मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए इसी तरह बने रहिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपना दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस तरह मुझे ढेर सारा प्यार देते रहिए। Thank you so much.